हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रही हूँ गुड़ और बेसन के सेव, जिसे लकठो भी बोलते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैं ले रही हूँ एक कटोरी बेसन, ये लगभग 200 ग्राम है। और यहीं पे ले रहे हैं दो बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो इसे घी से भी मोयन कर सकते हैं, या लेकिन मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल ही यूज़ कर रही हूँ। तो इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे गूँथ लेंगे। इसका मुलायम आटा तैयार करना है। इसे रोटी के आटा जैसा मुलायम आटा तैयार करना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही इसे गूँथ लेंगे। और अब इसे 10-15 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो यहाँ 10 मिनट हो गया है, तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये बिल्कुल मुलायम आटा तैयार हुआ है। इसमें थोड़ा सा हाथ में पानी लगाकर इसे एक बार फिर से चिकना कर लेते हैं। रोटी के आटा की तरह इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर गूँथ लेंगे, जिससे ये खस्ता और करारा बने। तो यहाँ मैं इस तरह के सांचे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसमें थोड़ा सा पहले तेल लगा लेंगे, चिकना कर लेंगे इसे। तो अब थोड़ा-थोड़ा आटा लेकर सांचे में डाल देंगे। तो अब इसका ढक्कन बंद कर देंगे। तो इधर तेल गरम होने के लिए रख दिए थे, तेल गरम भी हो गया है। तो थोड़ा डालकर चेक कर लेते हैं, तेल अच्छी तरह से गरम हो गया है। तो अब सेव इसमें डाल देंगे। एक बार पूरी तरह से घुमा देने के बाद इसे तोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरह से पक सके। सेव को तलते समय फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और इसे डालते समय बिल्कुल नहीं छुएंगे। जब लगे कि एक तरफ से ये अच्छी तरह से सिक गया है तब इसे पलट लेंगे। तो ये एक तरफ से अच्छी तरह से सिक गया है, तो इसे अब पलट लेंगे। दोनों तरफ से सुनहरा होने तक इसे तल लेंगे।
तो दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से उलट पुलट कर सेक लिए हैं, जिसे अब ये लाल हो गया है और अब इसे निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से बचे हुए आटे को फिर से बना लेते हैं। तो ये भी हो गया है, इसे भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ एक पैन लिए हैं और इसमें डालेंगे एक कटोरी गुड़। जिस कटोरी से आटा लिए थे उसी से एक कटोरी गुड़ है और इसमें डालेंगे आधा कटोरी पानी। तो गुड़ का चिपचिपा चाशनी बना लेंगे, हमें ज़्यादा पकाना नहीं है इसे। तो गुड़ को लगातार चलाते रहेंगे जिससे ये चिपके नहीं और ये जले भी नहीं। नहीं। तो यहाँ गुड़ अच्छी तरह से उबलने लगा है। जब तक ये पक रहा है तब तब तक इस बेसन सेव को तोड़ लेते हैं। तो ज़्यादा छोटा छोटा नहीं करेंगे, दो दो तीन तीन टुकड़ा में तोड़ लेंगे। तो ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ सभी को तोड़ लिए हैं और इधर हमारा चाशनी भी बनकर तैयार हो गया है। तो अब सारे सेव को इसी में डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे ताकि सारे सेव में गुड़ का चाशनी अच्छी तरह से मिल जाए। यहाँ गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे। तो यहाँ धीरे धीरे करके सेव और गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ बेसन सेव मठरी बनके तैयार हो गया है। चाहे आप इसे गुड़ की मठरी, बेसन वाली या लकठो भी कहें, बहुत जगह पे ये इसे लकठो भी लोग कहते हैं। मीठा तो सभी को बहुत ही पसंद आता है, चाहे बड़े हो या बच्चे, वो मीठा खाना बहुत पसंद करते हैं। तो गुड़ बेसन की सेव मठरी बनकर तैयार हो गई है। तो ये कैसा बना है आप सब ज़रूर बताइएगा। तो अब जब भी खाने का मन करे सेव गुड़ मठरी तो घर पे ही इस तरह से बनाइए, बिल्कुल बाज़ार जैसा। गुड़ का लकठो। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो, नई रेसिपी के साथ।